नमस्कार, मैं प्रिया धराधर तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की प्रमुख खबरों को। देश में बीते 24 घंटे में दो लाख पैंतीस हजार पांच सौ बत्तीस नए कोरोना केस दर्ज हुए और आठ सौ इकहत्तर मरीजों की जान चली गई है। इस दौरान तीन लाख पैंतीस हजार नौ सौ उनचालीस संक्रमित ठीक हुए, जिससे अब तक रिकवर हुए लोगों की संख्या तीन दशमलव आठ तीन करोड़ से ज्यादा हो गई है। इस समय एक्टिव केस बीस लाख चार हजार तीन सौ तैंतीस है। सक्रिय मामलों की दर चार दशमलव नौ एक प्रतिशत है और रिकवरी रेट तिरानवे दशमलव आठ नौ प्रतिशत है। भारतीय स्टेट बैंक ने गर्भवती महिलाओं की भर्ती से संबंधित सर्कुलर को ठंडे बस्ते में डालने का फैसला किया है। बैंक ने शनिवार को इस संबंध में बयान जारी किया है। तमाम आलोचनाओं का सामना करने के बाद देश के सबसे बड़े बैंक भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई ने शनिवार को गर्भवती महिलाओं की भर्ती पर अपने सर्कुलर को निलंबित करने का फैसला किया। एसबीआई ने हाल ही में अपने बैंक में भर्ती के लिए फिटनेस मानकों की समीक्षा की थी, जिसमें गर्भवती महिला उम्मीदवारों के लिए कुछ मानदंड को स्पष्ट किया गया था। चुनाव सुधार की वकालत करने वाले समूह एडीआर ने एक रिपोर्ट पेश की है। उस रिपोर्ट के मुताबिक बीजेपी सबसे अमीर पार्टी है, जिसने वित्त वर्ष 2019-20 के लिए चार करोड़ की संपत्ति घोषित की है। दूसरे नंबर पर मायावती की बसपा बीएसपी है, जिसकी संपत्ति छह करोड़ रुपए रही। तीसरे नंबर पर कांग्रेस है और उसने पांच करोड़ रुपए की संपत्ति सामने रखी है। The association for democratic reforms ने 2019-20 में राष्ट्रीय और क्षेत्रीय दलों की संपत्ति और देनदारियों के अपने विश्लेषण के आधार पर यह रिपोर्ट तैयार की है। एक फरवरी को संसद में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन बजट पेश करेंगे। इस दिन अपने आपके किचन के बजट पर भी प्रभाव पड़ने की आशंका है, क्योंकि एक फरवरी को ही एलपीजी के नए रेट जारी होंगे। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कच्चे तेल का भाव 90 डॉलर प्रति बैरल के पार चला गया है। ऐसे में एलपीजी सिलेंडर के रेट में बढ़ोतरी हो सकती है। वैसे यह भी संभव है कि पांच राज्यों में हो रहे चुनाव को देखते हुए हो सकता है घरेलू एलपीजी सिलेंडर के उपभोक्ताओं को राहत जारी रहे। कोरोना पाबंदियों के चलते पाकिस्तान से भारत आने वाले पर्यटकों को देरी का सामना करना पड़ रहा है। पाकिस्तान की सत्ताधारी पार्टी के हिंदू सांसद ने बताया है कि हमारे प्रतिनिधिमंडल की भारत यात्रा में देरी हो रही है, क्योंकि नई दिल्ली को कोविड 19 प्रतिबंधों के चलते व्यवस्था करने के लिए समय चाहिए। उन्होंने कहा कि कोरोना के चलते यात्रा में देरी हुई है, लेकिन इसे रद्द नहीं किया गया है। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 वुमेन सिंगल्स का खिताब मेजबान देश की दिग्गज और दुनिया की नंबर वन खिलाड़ी एशले बार्टी ने जीत लिया है। एशले बार्टी ने अमेरिका के डेनियल कॉलिंस को हराकर खिताब अपने नाम किया है। इसी के साथ लंबे समय से चला आ रहा खिताबी सूखा भी एशले बार्टी ने समाप्त कर दिया। एशले बार्टी का ये ऑस्ट्रेलियन ओपन का पहला ग्रैंड स्लैम है, जबकि वो इससे पहले दो और खिताब जीत चुकी है। मध्य प्रदेश का पहला ड्रोन स्कूल ग्वालियर में खुलने जा रहा है। मार्च महीने में एमआईटीएस कॉलेज में ड्रोन स्कूल शुरू होगा। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान अकेडमी और एमआईटीएस के बीच एमओयू साइन हुआ है। इस ड्रोन स्कूल में तीन महीने से लेकर एक साल तक के कोर्स संचालित होंगे। ग्यारह दिसंबर को नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने प्रदेश में पांच ड्रोन स्कूल खोलने का ऐलान किया था।
दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल ने पंजाब में अपना चुनाव प्रचार तेज कर दिया है। जालंधर में शनिवार को केजरीवाल ने कहा कि पंजाब में 26 साल कांग्रेस और 19 साल बादल परिवार ने राज किया है। उन्होंने जो करना था वो कर लिया है। इनको और पांच साल देने का कोई फायदा नहीं है। आप एक कट्टर ईमानदार पार्टी है, इसीलिए पांच साल के लिए आप एक मौका मांग रही है। अन्न का संकट झेल रहे अफगानिस्तान की मदद के लिए भारत आगे आया है। भारत पाकिस्तान के रास्ते फरवरी के महीने में गेहूं की खेप की आपूर्ति की शुरुआत कर सकता है। मीडिया में शनिवार को आई खबर के मुताबिक भारत और पाकिस्तान ने महीनों की चर्चा के बाद अफगानिस्तान के लिए गेहूं की आपूर्ति के तौर तरीकों पर सहमति व्यक्त की है। पंजाब में विधानसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस और आम आदमी पार्टी में सीधी टक्कर देखने को मिल रही है। हालांकि अपनी पार्टी का सीएम फेस की घोषणा करके आप कांग्रेस से एक कदम आगे चल रही है। तमाम मंचों से आप संयोजक अरविंद केजरीवाल कई दफे चरणजीत सिंह चन्नी पर हमला बोल चुके हैं। प्रदेश में पार्टी के तमाम मुश्किलों को लेकर के पंजाब के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी ने खुलकर बात कही है। उन्होंने मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार की घोषणा करने के पार्टी के फैसले और उनके काम और उनके खिलाफ विपक्ष के आरोपों पर अपना विचार साझा किया है। पेगासस स्पाईवेयर पर अमेरिकी दैनिक समाचार पत्र the New York times के खुलासे ने भारत में एक बार फिर से हंगामा मचा दिया है। समाचार पत्र एनवाईटी में दावा किया गया है कि इजरायली स्पाईवेयर पेगासस और एक मिसाइल प्रणाली इजराइल के बीच 2017 में हुए लगभग दो अरब डॉलर के हथियार और खुफिया उपकरण सौदे में केंद्र बिंदु थे। इस खुलासे के बाद से विपक्षी दलों ने मोदी सरकार को तगड़ा झटका दिया था और तगड़ा हमला भी करना शुरू कर दिया था। यहां तक कि राहुल गांधी ने हमला करते हुए कहा था कि मोदी सरकार ने देशद्रोह किया है। अमेरिका के दैनिक समाचार पत्र the New York times ने अपने एक खबर में यह दावा किया है कि इजरायली स्पाईवेयर पेगासस और एक मिसाइल प्रणाली भारत इजराइल के बीच 2017 में हुए लगभग दो अरब डॉलर के हथियार और खुफिया उपकरण सौदे के केंद्र बिंदु थे। सरकार पर हमला करते हुए राज्यसभा में विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने ट्विटर पर कहा है कि मोदी सरकार ने भारत के दुश्मनों की तरह काम क्यों किया और भारतीय नागरिकों के खिलाफ युद्ध के हथियार का इस्तेमाल क्यों किया। उन्होंने आगे कहा कि पेगासस का उपयोग करके अवैध जासूसी करना देशद्रोह की श्रेणी में आता है। कोई भी कानून से ऊपर नहीं है और हम यह सुनिश्चित करेंगे कि न्याय मिले। कर्नाटक सरकार ने राज्य भर में कोरोना से जुड़ी पाबंदियों में ढील देने का ऐलान किया है। राज्य में नाइट कर्फ्यू इकतीस जनवरी से हटा लिया जाएगा। वहीं राजधानी बैंगलोर के सभी स्कूलों को कोविड गाइडलाइन का सख्ती से पालन करते हुए सोमवार से ऑफलाइन कक्षाएं शुरू करने की इजाजत होगी। बिहार, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, राजस्थान और मध्य प्रदेश सहित उत्तर पश्चिम और मध्य भारत के कई राज्य पिछले कुछ दिनों से भीषण शीतलहर की चपेट में हैं। हालांकि भारत मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार आज से स्थिति में धीरे धीरे सुधार होने की शुरुआत हो जाएगी। आईएमडी ने अपने पूर्वानुमान में आगे कहा है कि उत्तर पश्चिम, पूर्व और पूर्वोत्तर भारत में दो से चार फरवरी तक बारिश की संभावना है।
प्रवर्तन निदेशालय ने महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख के खिलाफ अपनी चार्जशीट में खुलासा किया है कि तत्कालीन मंत्री पोस्टिंग के लिए पुलिस ऑफिसर और अधिकारियों के नामों की एक सूची तैयार की है। ईडी की चार्जशीट के अनुसार देशमुख ने पुलिस अधिकारियों और उनके ठिकानों की सूची अग्रेषित करने की बात स्वीकार की है। उन्हें एसीएस अतिरिक्त मुख्य सचिव गृह विभाग और पुलिस स्थापना बोर्ड के प्रमुख पीईबी में स्थानांतरित किया जाना था। बता दें कि देशमुख कथित भ्रष्टाचार और जबरन वसूली के आरोप में जांच के घेरे में है। देश में कोरोना की तीसरी लहर अपने ढलान पर दिख रही है। महामारी के दैनिक मामलों में लगातार कमी देखी जा रही है। आज दो दशमलव तीन पांच लाख नए मामले सामने आए हैं। वहीं रिकवर होने वालों की संख्या तीन दशमलव तीन सात लाख के करीब रही। विशेषज्ञों का मानना है कि पॉजिटिव केस की रफ्तार अगले चार से पांच सप्ताह तक यही रहने वाली है। उन्होंने त्योहारी सीजन, शादी समारोह और चुनावी गतिविधियों को ध्यान में रखते हुए ये अनुमान लगाया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया आज यानी उनतीस जनवरी को कोरोना की स्थिति को लेकर पांच राज्यों के साथ समीक्षा बैठक करते देखे गए। इन पांच राज्यों में बिहार, ओडिशा, झारखंड, पश्चिम बंगाल और छत्तीसगढ़ शामिल रहा। इन राज्यों के साथ वर्चुअल बैठक करीब तीन बजे हुई थी। रूस के एस चार सौ मिसाइल प्रतिरक्षा प्रणाली की खरीद पर अमेरिका द्वारा चिंता व्यक्त करने के बीच भारत ने शुक्रवार को स्पष्ट किया है कि वो स्वतंत्र विदेशी नीति का अनुसरण करता है, जो रक्षा खरीद और आपूर्ति पर भी लागू होती है और राष्ट्रीय सुरक्षा हितों के तहत मार्गदर्शित होते हैं। हाल ही में एस चार सौ मिसाइल सिस्टम की भारत को आपूर्ति शुरू हुई है। देश में कोरोना की तीसरी लहर अब थमती नजर आ रही है। स्कूली बच्चों में संक्रमण की रोकथाम के लिए 15 से 18 साल के किशोरों का टीकाकरण भी जारी है। सूत्रों की माने तो केंद्र सरकार पर इस मसले पर कोई पहल करती भी दिखाई दे सकती है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया ने राष्ट्रीय विशेषज्ञ समूह से देश भर में स्कूलों को खोलने के तौर तरीकों पर सुझाव देने को कहा है। महामारी के कम होते प्रकोप को देखते हुए कई राज्यों ने स्कूल को फिर से खोलने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। तालिबान के कब्जे के बाद से अफगानिस्तान में भारत लगातार मानवीय सहायता भेज रहा है। इसी कड़ी में भारत ने अफगानिस्तान को तीन टन आवश्यक जीवन रक्षक दवाओं से युक्त चिकित्सा सहायता के चौथे बैच की आपूर्ति की है। ये चिकित्सा सहायता आज काबुल के इंदिरा गांधी अस्पताल को सौंप दी गई है। ये जानकारी भारतीय विदेश मंत्रालय एमईए ने दी है। बिहार विधान परिषद की 24 सीटों पर होने वाले चुनाव को लेकर भाजपा और जदयू के बीच में शनिवार को सीटों का बंटवारा तय हो गया। भाजपा 13 सीटों और जदयू ने 11 पर चुनाव लड़ने का ऐलान किया है। दोनों दलों के नेताओं ने संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर यह घोषणा की। इस दौरान मीडिया को बिहार भाजपा के प्रभारी भूपेंद्र यादव, प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल, जदयू की तरफ से शिक्षा मंत्री विजय चौधरी ने संबोधित किया। भूपेंद्र यादव ने कहा कि भाजपा जदयू की सरकार चार विधानसभा चुनाव में लगातार जनता का आशीर्वाद लेकर सेवा कर रही है। National Institute of Fashion Technology ने प्रवेश परीक्षा के लिए हॉल टिकट जारी कर दी है। निफ्ट ने एंट्रेंस एग्जाम का एडमिट कार्ड आधिकारिक वेबसाइट nift dot A C dot I N पर रिलीज कर दिया है। यूजी और पीजी पाठ्यक्रम के लिए आयोजित होने वाली ये परीक्षा 6 फरवरी 2022 को संचालित की जाएगी। बता दें कि ये परीक्षा वर्चुअल मोड में होगी। उम्मीदवार ध्यान दें कि निफ्ट एडमिट कार्ड के उम्मीदवारों का नाम, निफ्ट रोल नंबर, परीक्षा केंद्र, परीक्षा समय और परीक्षा के दिन के दिशा निर्देश सहित अन्य विवरण देख सकते हैं।
उत्तर प्रदेश में चुनावी माहौल गर्म है। दिल्ली में सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने शुक्रवार को हेलीकॉप्टर रोके जाने का आरोप लगाया। अखिलेश यादव ने ट्वीट कर कहा कि मेरे हेलीकॉप्टर को अभी भी बिना किसी कारण बताए दिल्ली में रोक कर रखा गया है और मुजफ्फरनगर नहीं जाने दिया जा रहा है, जबकि भाजपा के एक शीर्ष नेता अभी यहाँ से उड़े हैं। हारती हुई भाजपा की ये हताशा भरी साजिश है, जनता सब समझ रही है। इस साल देश के पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव होने हैं। चुनाव की तैयारियों में सभी राजनीतिक दल ज़ोर शोर से प्रचार कर रहे हैं। चुनावी रेस में हर कोई एक दूसरे को पछाड़ने में लगा हुआ है। वहीं अब इस मैदान में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपना रथ लेकर उतर गए हैं। उत्तर प्रदेश चुनाव को लेकर भाजपा काफ़ी सक्रिय है। कार्यालय में चुनावी रणनीतियों को लेकर आए दिन बैठक की जा रही है। वहीं पार्टी के हर छोटे बड़े नेता चुनाव में जीत दिलाने की कोशिश में लगे हुए हैं। गोवा में आगामी विधानसभा चुनाव के मद्देनजर कांग्रेस अपनी स्थिति मज़बूत करने की पुरजोर कोशिश में लगी है। इस सिलसिले में कांग्रेस नेता राहुल गांधी 2 फरवरी को गोवा में चुनाव प्रचार करेंगे। राहुल गांधी गोवा के सीएम प्रमोद सावंत के संसदीय क्षेत्र संकेली में वर्चुअल रैली के ज़रिए अपने कार्यकर्ताओं को संबोधित करेंगे। राहुल गांधी वहाँ एक छोटी जनसभा को भी संबोधित कर सकते हैं और पार्टी के नेताओं से भी मुलाकात करेंगे। गौरतलब है कि गोवा के बाद राहुल गांधी उत्तराखंड दौरे पर रहेंगे। भारत के कुछ शहरों और राज्यों में कोरोना वायरस के मामलों में गिरावट देखने को मिली है। हालाँकि विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कोविड 19 उपयुक्त व्यवहार का पालन करने में किसी भी तरह की ढिलाई नहीं बरतने की चेतावनी दी है। WHO ने कहा है कि खतरा अभी भी बना हुआ है और ऐसे में हमें हालात के मुताबिक उपाय करने की ज़रूरत है। हाल ही के दिनों में कुछ राज्यों में कोरोना के केस में गिरावट आई है, जिसके चलते कोविड प्रतिबंधों से लोगों को छूट दी गई है। दिल्ली में लगे वीकेंड कर्फ्यू को हटा लिया गया है और ऐसा ही कई राज्यों में भी देखने को मिला है। गणतंत्र दिवस समारोह के समापन के प्रतीक के तौर पर दिल्ली के विजय चौक पर बीटिंग द रिट्रीट समारोह की शुरुआत हो गई है। इस बार बीटिंग द रिट्रीट समारोह बेहद खास होने वाला है। दरअसल इस बार पहली बार एक हज़ार स्वदेशी ड्रोन के ज़रिए आसमान को रंगीन किया जाएगा। पहली बार यहाँ पर लेजर शो का आयोजन किया जाएगा। इसके अलावा मार्शल संगीत की धुनें इस साल समारोह का मुख्य आकर्षण रहेंगी। भारतीय सेना, नौसेना, वायुसेना और केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों के बैंड कुल छब्बीस धुनों को बजाएँगे। पिछले कुछ दशकों में चीन ने विश्व भू राजनीति में अपनी पकड़ मज़बूत करने और खुद को एक आर्थिक महाशक्ति के रूप में स्थापित करने के लिए विस्तारवाद नीति अपनाई है। इसके लिए अफ्रीकी महाद्वीप के अधिकांश देशों में चीन ने अपनी स्थिति को मज़बूत करने के लिए संसाधनों में भागीदारी, कच्चे तेल निवेश और व्यापार में भागीदारी के साथ साथ सुरक्षा और सैन्य क्षेत्रों में भी अपनी स्थिति को मज़बूत कर लिया है। लोगों का मानना है कि वास्तव में चीन एक संसाधन शिकारी है जो वर्तमान में अफ्रीका को लूट रहा है। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने तृणमूल कांग्रेस और वाईएसआर कांग्रेस द्वारा अपने नेताओं क्रमशः शिशिर अधिकारी और के रघुराम कृष्ण राजू के खिलाफ दल बदल विरोधी कानून के तहत दी गई याचिकाओं को विशेषाधिकार समिति को भेज दिया है। शिशिर अधिकारी पश्चिम बंगाल के कांठी क्षेत्र से लोकसभा का प्रतिनिधित्व करते हैं। पिछले साल मार्च में विधानसभा चुनाव के दौरान उन्होंने तृणमूल कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया था और भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए थे।
संयुक्त किसान मोर्चा ने घोषणा की है कि वो 31 जनवरी को देश भर में विश्वासघात दिवस के रूप में इसे मनाएगा, जिसमें जिला और ब्लॉक स्तर पर बड़े पैमाने पर विरोध प्रदर्शन किया जाएगा। समन्वय समिति की बैठक के बाद किसान संगठनों के एक संघ एसकेएम ने एक बयान में कहा है कि मोर्चे से जुड़े सभी किसान संघ इस विरोध को बड़े उत्साह के साथ रखेंगे। उम्मीद है कि यह कार्यक्रम देश के कम से कम पाँच जिलों में आयोजित किया जाएगा। बयान में कहा गया, इकतीस जनवरी को विरोध प्रदर्शन में केंद्र सरकार को एक ज्ञापन भी सौंपा जाएगा। बैठक के दौरान इस कार्यक्रम की तैयारी की समीक्षा की गई। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है पिंकी कुमारी, योगेंद्र कुमार, परवेज आलम, जित्तू कुमार, रघुनाथ प्रसाद, शकील अहमद, अंशु कुमारी, दमन कुमार शाह, धीरज कुमार, नुन्नू कुमार, जितेंद्र ठाकुर। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार भारतीय टेस्ट टीम का कप्तान किस खिलाड़ी को बनाया जाना चाहिए? अपने जवाब में कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।